दिवाली के दिन से उत्तरकाशी की निर्माणाधीन सुरंग में कैद इकतालीस श्रमिक बाहर निकलने की उम्मीद लगाए हुए हैं। और आपको बता दें, कुछ ही घंटों में ये बड़ी खुशखबरी आने वाली है, लेकिन उससे पहले क्या एहतियात बरते गए हैं वो आपको बता दें। उन्हें बाहर निकालने की पूरी कोशिश हो रही है, लेकिन हर बार कोई ना कोई बाधा आने से सफलता नहीं मिल रही। रेस्क्यू का आज सत्रहवां दिन है। श्रमिकों की सलामती के लिए सुरंग के पास लोग पूजा पाठ भी कर रहे हैं। बाबा बौखना के मंदिर के पास लोग हवन पूजा कर रहे हैं। रेस्क्यू टीम अब श्रमिकों से केवल कुछ ही मीटरों की दूरी पर है। कर्नल राहत एवं बचाव अभियान के प्रभारी कर्नल दीपक पाटिल ने बताया कि मैनुअल ड्रिलिंग तिरपन पॉइंट नाइन मीटर तक हो गई है। सत्तावन मीटर पर ब्रेक थ्रू होने की उम्मीद है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी से दोबारा फोन पर बात कर सुरंग में फंसे श्रमिकों के राहत एवं बचाव कार्य के संबंध में जानकारी ली। उन्होंने कहा, अंदर फंसे श्रमिकों के साथ ही बाहर राहत बचाव कार्य में जुटे लोगों की सुरक्षा का भी विशेष ध्यान रखा जाए। अलर्ट के बीच सिलक्यारा में बारिश शुरू हो गई थी। ऐसे में बचाव अभियान में जुटी टीमों को भी परेशानी हो सकती थी। बता दें कि आज राज्य के पर्वतीय क्षेत्र उत्तरकाशी, चमोली और पिथौरागढ़ में कहीं-कहीं हल्की बारिश और गर्जन के साथ बारिश होने की संभावना है। 3500 मीटर के अधिक ऊंचाई वाले स्थानों पर बर्फबारी होने की संभावना है। फंसे हुए इकतालीस मजदूरों के परिजनों को तैयार रहने और मजदूरों के कपड़े और बैग तैयार रखने को कहा गया। मजदूरों को रेस्क्यू कर बाहर निकालकर छियासी सौड़ अस्पताल ले जाया जाएगा। लेकिन जब भी यहाँ पर मजदूरों को निकालने की कोशिश की जाती है, कोई ना कोई बाधा आ जाती है और अधिकारी चौक देखकर इसे हैरान रह जाते हैं। लेकिन यहाँ पर उम्मीद लगाई जा रही है कि अब कुछ ही घंटों में जो श्रमिक हैं वो सकुशल सुरंग के बाहर होंगे और इस बार कोई विपदा अर्चना यहाँ पर नहीं आएगी। लेकिन अधिकारी हर मुसीबत से लड़ने के लिए मोर्चे पर तैयार हैं। अगर कोई अड़चन भी आती है या कोई बुरी खबर भी आती है तो उसके लिए भी रेस्क्यू टीम पूरी तरीके से तैयार है। हालांकि अभी की जो रिपोर्ट है वो तो ये कहती है कि कुछ ही मीटर की दूरी है और हमारे इकतालीस श्रमिक सुरंग के बाहर होंगे और पूरा देश जश्न मना रहा होगा।